Hello friends, good evening. I am Dr. Sahil Singla. I am a plastic surgeon at AMRITDHARA Hospital, Karnal. Today I am going to discuss a very important topic of facial cosmetic plastic surgery. Facial cosmetic plastic surgery का क्या मतलब हुआ? फेशियल कॉस्मेटिक प्लास्टिक सर्जरी का मतलब है लाइक चेहरे पे निशान को ठीक करना पहला, चेहरे पे झुर्रियाँ ठीक करना दूसरा, आईलिड्स जो हमारी आँख की पुतलियाँ होती हैं उनके नीचे फैट पैड्स जो बड़े बड़े स्वेलिंग्स या फैट पैड्स जिसको बोलते हैं उसको ठीक करना तीसरा, और चौथा फेस के बोथ चेहरे पे कहीं गड्ढे, दबा हुआ चीक्स, दबे हुए चीक्स, होंठ छोटे छोटे, ये सब फेशियल कॉस्मेटिक प्लास्टिक सर्जरी में आता है। तो मैं एक से एक कर कर मैं एक टॉपिक लेके आपको वन बाय वन सारा एक्सप्लेन करूँगा। पहला हम टॉपिक मैं जो चाहूँगा बोलना वो Scars पे है। स्कार का मतलब होता है निशान। तो निशान क्या है? निशान चेहरे पे कहीं भी हो, चाहे वो माथे पे या चीक पे हो, लिप पे हो, चिन पे हो, वो चाहे निशान किसी चोट के बाद आया हो, चाहे जलने के बाद आया हो, चाहे वो पैदाइशी आया हो या कोई बाय बर्थ या कुछ भी हो, उस सबका जो निशान हटाना या जिसको हम बोलते हैं निशान को बिल्कुल ठीक करना, वो फेशियल कॉस्मेटिक प्लास्टिक सर्जरी में आता है। तो निशान बेसिकली बहुत तरह के होते हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया, और ट्रीटमेंट दो तरह के होते हैं, एक होता है नॉन सर्जिकल, एक होता है surgical. Non surgical facial scar में आता है जैसे ऑइंटमेंट लगाना, कोई क्रीम, कोई ट्यूब लगा ली है, लेकिन इनसे कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं होता। दूसरा ट्रीटमेंट आता है लेज़र। लेज़र थेरेपी से निशान जाता है लेकिन कुछ हद तक, पूरी तरह गायब होना या ऐसे नहीं होता कि हर निशान का इलाज सिर्फ लेज़र ही है। लेज़र कुछ कुछ निशान का में काम आता है। जो डेफिनेटिव ट्रीटमेंट है हमारा वो है फेशियल प्लास्टिक सर्जरी, जो कि हर निशान में हम लोग नॉर्मली पेशेंट को ऑप्शन देते हैं। अब वो निशान पे डिपेंड करता है कि उसका साइज़ कितना बड़ा है, तो एक स्टेज, दो स्टेज, तीन स्टेज, तो ये सारा हम पेशेंट को ऑप्शन देते हैं कि। और ये जो हम स्कारलेस, ये जो स्कार की बात कर रहे हैं उसको गायब करने की, तो ये प्लास्टिक सर्जरी की चीज़ क्या है? प्लास्टिक सर्जरी का मतलब होता है प्लास्टिक टू मोल्ड, किसी चीज़ को दोबारा बनाना या ठीक करना। तो हम जो निशान को गायब कर रहे हैं, हम कैसे कर रहे हैं? हम सर्जरी से करते हैं। जिस ये एक लोकल एनेस्थीसिया में सर्जरी होती है, पेशेंट सेम डे पेशेंट की छुट्टी हो जाती है। हम बहुत फाइन माइक्रोस्कोपिक सूचर्स जो धागे होते हैं, जो सिर्फ दूरबीन से दोबारा ही लगते हैं, वैसे टांके लगाते हैं, उससे निशान नहीं आता और वो निशान गायब हो जाता है। तो इसको हम कहते हैं scarless plastic facial plastic surgery. तो ये बात हुई निशान की। अगला टॉपिक जो मैं डिस्कस करूंगा वो है रंग रिंकल्स, यानी कि झुर्रियाँ। आपने देखा होगा कि झुर्रियाँ अक्सर एज, ये झुर्रियाँ एक एजिंग प्रोसेस है। एजिंग प्रोसेस कैसे है कि 50 साल के आ, कोई मेल या फीमेल या 60 इयर्स के, 55 इयर्स के फीमेल में मेल में फेस पे झुर्रियाँ आ जाती हैं। तो झुर्रियों का ट्रीटमेंट क्या है? झुर्रियों का ट्रीटमेंट भी अगेन दो तरह का होता है। पहला होता है नॉन सर्जिकल, उसमें बोटॉक्स एंड फिलर्स आते हैं। फिलर्स या बोटॉक्स जिससे जैसे माथे पे लाइन आना, चेहरे के नीचे लाइनें आना, आंखों के नीचे लाइन आना, होंठों के नीचे लाइंस आना, इस, ये सब चीज़ें हम ठीक करते हैं बोटॉक्स या फिर फिलर से। दूसरा होता है सर्जिकल टेक्निक, उसमें आता है फेस लिफ्ट सर्जरी। अब ये फेस लिफ्ट सर्जरी क्या है? बेसिकली फ्रिंकल्स क्यों पड़ते हैं? वो इसलिए पड़ जाते हैं क्योंकि एजिंग के दौरान जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है तो हमारे मांसपेशियाँ मसल्स फेस की लूज़ हो जाती है, लैक्सिटी आती है। तो उन लैक्सिटी दूर करने के लिए हम उसको फेस लिफ्ट सर्जरी कहते हैं। उसमें हम एक कान के जस्ट सामने एक, एक पीछे एक कट लेके कट दे के हम मसल्स को टाइट करते हैं, उसको कहते हैं फेस लिफ्ट सर्जरी। इसमें भी मरीज़ सुबह आता है और शाम को हम इसकी छुट्टी कर देते हैं, बट ये लोकल एनेस्थीसिया में नहीं होता, ये पूरा बेहोश करके होता है। ये बहुत ही एक सेफ़ और कॉस्ट इफेक्टिव प्रोसीजर है और बिल्कुल मिनिमल कॉम्प्लिकेशन होती हैं इस प्रोसीजर में। तीसरा जो मैंने आपसे बात करी थी कि आई के नीचे, लोअर आईलिड के नीचे, यानी कि आंख की पुतली के नीचे फैट बैग्स बनना, या आपने देखा होगा कि अपर आईलिड के और नोज़ के जंक्शन पे भी एक स्वेलिंग्स आती हैं, उसको हम कहते हैं फैट पैड्स। ये फैट पैड्स भी एजिंग का निशान है, ये भी पचास पचपन साल के बाद ही बनते हैं। ये फैट पैड्स का ट्रीटमेंट अलग है। ये जो फैट पैड होता है जो कि आंख के और नाक के ऊपर आता है, उसको हम नॉर्मल एक बहुत स्कारलेस फाइन सर्जरी से हम निकाल देते हैं। बेसिकली वो फैट रिमूव करते हैं। दूसरा लोअर जो लोअर जो आंख की पुतली होती है उसके नीचे वाली लोअर आईलिड के नीचे भी एक फैट बैग्स बनते हैं, उसको आई बैग्स कहते हैं। वो भी एक पचपन साठ साल की उम्र में आपने देखे होंगे, बहुत कॉमन है। उसमें हम फैट बैग्स को निकाल देते हैं। हम आंख के जस्ट बिल्कुल नीचे एक फाइन सी एक निशान आता है, उसमें से हम जो एक्सेस फैट है आपका, जो कि एजिंग का ये चेंज है फेस पे, उससे हम उसको रिमूव करते हैं। कॉम्प्लिकेशन इसकी भी कुछ सच नहीं है, सिर्फ एक स्वेलिंग रहती है आंख की पुतलियों पे जो कि सात से दस दिन के बाद चली जाती है। उसमें हम आपको पूरा proper treatment, eyes ice packs देते हैं, पेन किलर देते हैं, स्वेलिंग कम करने की दवाइयाँ होती हैं, सात से दस दिन चलती हैं और उससे वो आई बैग्स गायब हो, हो, गायब हो जाते हैं। अब मैंने अगला जो हमने बात करनी है वो है चीक्स पे। जो आपने देखा होगा कई लोग जो ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं उनके चीक्स जो है थोड़े से अंदर चले जाते हैं। उसमें बेसिकली क्या होता है, वो ज़्यादा स्मोकिंग करने से या ये एक एजिंग प्रोसेस भी है, जिन जिन लोगों की उम्र पचास साठ साल से ऊपर है उनको भी ये चीक डिप्रेस चीक कहते हैं। उसमें क्या होता है कि जो चीक का जो अंदर वाला मांस के नीचे, जो स्किन के नीचे फैट होता है वो नीचे चला जाता है, डिसेंट उसको कहते हैं फैट डिसेंट। उस फैट को नीचे जाने से वो चीक अंदर अंदर लगते हैं, दबे हुए लगते हैं। हम उसमें दो तरह के ऑप्शन कर सकते हैं। पहला है नॉन सर्जिकल, उसमें हम फिलर आता है, एक फिलर्स कहते हैं, एक फिलर एक इंजेक्शन के फॉर्म में होता है। हम बाया इंजेक्शन एक फ्लूइड अंदर डालते हैं जिससे वो हमारे चीक्स द्वारा नॉर्मल पोजीशन और शेप में आते हैं।
वो फिलर्स थोड़ा सा हम it's a hardly five five minutes job, वो लोकल एनेस्थीसिया में ही होता है। ये है फिलर्स। दूसरा होता है फैट ग्राफ्टिंग, जो कि सर्जरी के द्वारा की जाती है। फैट ग्राफ्टिंग क्या है अब ये? फैट ग्राफ्टिंग दोस्तों ये है कि आपका अपना फैट निकाल के एब्डोमेन से या थाई से या पेट से या थाई से हम निकाल के उसको प्योरीफाई करते हैं और फिर इंजेक्शन से या फाइन कैनुला से हम उसको इंजेक्ट करते हैं चीक्स के अंडर, जहाँ पे वो फैट्स हम इंजेक्ट करने के बाद वो चीक की पोजीशन नॉर्मल आती है। इसको बोलते हैं फैट फैट ग्राफ्टिंग। तो ये सारे जो मैंने अभी आपको बताया, ये फेशियल प्लास्टिक सर्जरी इसको बोलते हैं। इसमें स्कारलेस सर्जरी भी आती है, इसमें फैट ग्राफ्टिंग भी आती है, इसमें स्कार रिवीजन सर्जरी भी आती है, इसमें Botox भी आते हैं, इसमें फिलर्स भी आते हैं। तो ये हमारा एक फेशियल कॉस्मेटिक प्लास्टिक सर्जरी के ऊपर मेरे को हमारी टॉक थी। अगर आपकी फैमिली में या आपके आ, कोई दोस्तों में या दोस्त में कोई ऐसा कोई निशान या आपके कोई फेस फेस के रिगार्डिंग कोई भी आपको जानना है तो प्लीज़ हमें कांटेक्ट करिए at AMRITDHARA hospital every Monday, Wednesday, Friday पाँच से five to seven P M. Thank you. ये कुछ हमारे क्वेश्चंस आए हैं जो हमारे पेशेंट्स ने हमें पूछे हैं। पहला क्वेश्चन है, मेरे चेहरे पर डार्क सर्कल है, क्या इसका इलाज संभव है? देखिए, डार्क सर्कल्स का इलाज सर्जरी के बजाय हम नॉन सर्जिकल मेथड से करते हैं, यानी कि लेज़र से। इसका इलाज बिल्कुल संभव है। लेज़र से हम उस डार्क सर्कल्स को हटा सकते हैं। इसमें पाँच से छः सीटिंग लगती हैं। हर सीटिंग दो, एक दो, एक से दो हफ्ते का गैप में होती हैं। उसके बाद ही डार्क सर्कल्स ख़त्म हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन किसे हम हमारे पेशेंट ने पूछा है, क्या कोई उम्र एज लिमिट भी देखी जाती है फेशियल सर्जरी के लिए? जैसे मैंने पहले बताया आपको कि फेशियल प्लास्टिक सर्जरी के जैसे अगर सिर्फ निशान है तो उसमें कोई उम्र नहीं देखी जाती। बाकी जो मैंने चीज़ें बताई जैसे कि डिप्रेस चीक हो गया या आई बैग्स हो गया या फिर झुर्रियाँ पड़ गई, ये तो नॉर्मली जो एजिंग प्रोसेस है, ये नॉर्मल एजिंग प्रोसेस है जो कि पचास पचपन साल के बाद होना ही होता है। तो ये डिपेंड करता है कि आपको बीमारी क्या है। ये अगर स्कार की बीमारी है तो स्कार के तो फिर उसके लिए हम आप स्कार विन सर्जरी जो मैंने आपको बताया, बाकी चीज़ें हैं तो फिर बाकी चीज़ों की सर्जरी जो मैंने अभी मैंने जो सारा एक्सप्लेन किया है। अगला हमारा क्वेश्चन है, मैं अपनी उम्र से ज़्यादा बड़ी दिखाई देती हूँ, क्या फेस टाइट से हम मैं जवान दिख सकती हूँ? <laughs> तो इसका ये है एक सॉल्यूशन कि आ, उसमें देखिए देखना पड़ता है, मरीज़ को देख के पता चलेगा कि वो उसका क्या उसकी एक्सपेक्टेशंस हैं। नॉर्मली फेस लिफ्ट सर्जरी हम कर सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करता हूँ कि मरीज़ की उम्र एटलीस्ट पचास साल से ऊपर हो, ताकि अगर हम फेस लिफ्ट सर्जरी करें भी तो उसका बेनिफिट उसको लंबे समय तक रहे। तो अगर आपकी उम्र छोटी है और आप यंग दिखना चाहते हैं तो ऐसा नहीं कि हमें सर्जरी करनी है, हम बाय लेज़र्स या हम आपको नॉन सर्जिकल मेथड से भी ठीक कर सकते हैं।
हमारा अगला क्वेश्चन है, क्या मैं डिम्पल बनवा सकती हूँ? बिल्कुल डिम्पल बनवा सकते हैं। इसको कहते हैं डिम्पल प्लास्टी या चीक डिम्पल क्रिएशन सर्जरी। इसमें हम दोनों तरह के डिम्पल या एक साइड का डिम्पल बनाते हैं। ये बहुत ही सिंपल सर्जरी और कॉस्ट इफेक्टिव सर्जरी होती है, पेनलेस होती है। इसमें आधे घंटे की टोटल सर्जिकल टाइम होता है और हम पेशेंट को सेम डे डिस्चार्ज कर देते हैं। आ, कुछ स्वेलिंग रहती है सर्जरी के बाद, बट वो आइस पैक्स वगैरह दवाइयों से हम ठीक कर देते हैं। तो ये डिम्पल सर्जरी हम करते हैं यहाँ पे AMRITDHARA hospital में। अगला कोई मरीज का सवाल है, मेरे चेहरे पर हेयर हैं, क्या मैं इसका ट्रीटमेंट है कोई? देखिए, चेहरे पे बाल होना उसका सबसे अच्छा ट्रीटमेंट, सबसे बेस्ट ट्रीटमेंट है लेज़र हेयर रिमूवल। हम लेज़र थेरेपी देते हैं मरीज को। इसमें हम छः से आठ हफ्ते, छः से आठ सेशन होते हैं लेज़र थेरेपी के, और हर सेशन जो है दो से एक से दो हफ्ते के गैप में दिया जाता है। इससे ये कंप्लीट ट्रीटमेंट है। इसमें laser therapy is a most effective treatment for complete hair removal. हमारा आखिरी क्वेश्चन है, बचपन से मेरे चेहरे पर दाग है, मैं क्या करूं? देखिए, मैंने आपको अभी बताया कि चेहरे का कोई भी दाग हो, चाहे वो निशान हो, जला हो, चोट के बाद हो या बाय बर्थ हो, उन सब का इलाज फेशियल कॉस्मेटिक PlasticSurgery में पॉसिबल है। चाहे वो हम स्टे उसको अब स्कार रिविजन सर्जरी में हम कर सकते हैं या ग्राफ्टिंग से कर सकते हैं ये, लेकिन आपका चेहरे का दाग चला जाएगा सर्जरी के बाद। Thank you.